हेलो दोस्तों, आज के इस टाइम में जब एनर्जी की डिमांड हर दिन बढ़ती हुई चली जा रही है और हमारे सामने कई सारे नए मुद्दे खड़े हो चुके हैं like green house gases, climate change, global warming, उस समय हमारी सरकारें hydrogen को एक अल्टरनेटिव की तरह देख रही हैं। वह hydrogen को एज ए फ्यूचर फ्यूल के रूप में देख रही हैं और फिर हमें Current Affairs में कुछ नए टर्म्स देखने को मिलते हैं like blue, brown, black, grey and green hydrogen. आखिर ये टर्म्स हैं क्या, आज के इस video में हम यह जानने की कोशिश करेंगे। इस hydrogen को बनाने में एनर्जी लगता है और हमने यह एनर्जी कहाँ से लाया है, आइदर रिन्यूएबल रिसोर्सेज से या फिर फॉसिल फ्यूल से, यह डिसाइड करेगा कि यह ग्रीन, ब्लैक, ब्राउन या फिर grey hydrogen होगा। तो आइए देखते हैं आगे के स्लाइड्स में डिफरेंट टाइप्स ऑफ hydrogen को। पहले आगे बढ़ने से पहले हम देख लेते हैं, जब हम रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ करते हैं तो इस hydrogen को हम green hydrogen कहते हैं, और जब hydrogen बनाने में हम फॉसिल फ्यूल का यूज़ करते हैं तो यह डिफरेंट मेथड्स के आधार पे ब्लू, ब्लैक, ग्रे या ब्राउन हो सकता है। अब हम देखते हैं ब्राउन ब्लैक hydrogen के बारे में। यह कोल गैसिफिकेशन प्रोसेस से इसे तैयार किया जाता है। कोल गैसिफिकेशन प्रोसेस में हम ऑक्सीजन, कोल और वाटर का यूज़ करते हैं और इसके बाई प्रोडक्ट के रूप में हमें सिंथेटिक गैस यानी कि सिंग गैस मिलता है, जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड और hydrogen से मिलकर बना है। हमारे लिए इम्पॉर्टेंट यहाँ hydrogen हो जाता है। यह hydrogen मिल तो गया, लेकिन इसके साथ हमने काफ़ी पॉल्यूटिंग सब्सटेंसेस भी एटमॉस्फेयर में रिलीज़ कर दिए, like carbon dioxide, carbon monoxide और डिफरेंट, अ, जहरीली गैसें लाइक hydrogen सल्फाइड। हमने यहाँ कोल गैसिफिकेशन प्रोसेस में किस तरह के कोल का यूज़ किया है वह डिसाइड करेगा कि हमारा hydrogen ब्राउन hydrogen होगा या फिर ब्लैक hydrogen होगा। यदि हमने लिग्नाइट कोल का यूज किया है जिसका कि कलर ब्राउनिश होता है, देन hydrogen ब्राउन hydrogen कहा जाएगा। और यदि हमने कोल गैसिफिकेशन प्रोसेस में बिटुमिनस कोल का यूज़ किया था, देन हमें ब्लैक hydrogen मिलता है। आगे हम बात करते हैं grey hydrogen के बारे में। इसके प्रोडक्शन प्रोसेस में नेचुरल गैस का यूज़ किया जाता है। नेचुरल गैस का एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट मीथेन गैस होता है और इस प्रोसेस में बहुत बड़े अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होता है। इस कार्बन डाइऑक्साइड को एज इट इज़ इन्वायरमेंट में रिलीज कर दिया जाता है, तो इस hydrogen को हम grey hydrogen कहते हैं। लेकिन जब प्रोडक्शन प्रोसेस में रिलीज्ड कार्बन डाइऑक्साइड को वापस स्टोर कर लिया जाता है, कैप्चर कर लिया जाता है फिर से रीयूज करने के लिए, तो इस hydrogen को हम blue hydrogen का नाम देते हैं। तो grey hydrogen और blue hydrogen का प्रोडक्शन प्रोसेस सेम है, अंतर सिर्फ आता है कि आप जो रिलीज्ड कार्बन डाइऑक्साइड है उसे स्टोर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। यदि आपने स्टोर नहीं किया तो वह आपने एज इट इज़ रिलीज कर दिया तो वह grey hydrogen हो जाता है, और यदि आपने उसे स्टोर कर लिया था तो वह blue hydrogen होता है। आगे हम बात करते हैं green hydrogen के बारे में। green hydrogen के प्रोडक्शन में फॉसिल फ्यूल्स का यूज नहीं किया जाता है। green hydrogen का प्रोडक्शन वाटर के हाइड्रोलिसिस प्रोसेस द्वारा किया जाता है। हाइड्रोलिसिस प्रोसेस में हमें इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करना होता है और इस पर्पस के लिए जिस इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया जा रहा है वह रिन्यूएबल सोर्सेज से आता है, लाइक विंड एंड सोलर। और हाल के दिनों में इस सेक्टर में बहुत रिसर्च आर एन डी हुआ है, जिसके कारण hydrogen की यह प्रोडक्शन मेथड काफ़ी सस्ती भी होने वाली है। और यहाँ हमें कार्बन का जीरो इमिशन देखने को मिलता है, कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड का इमिशन इन्वायरमेंट में नहीं होता है। यहाँ यह डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है प्रोडक्शन प्रोसेस का। रिन्यूएबल सोर्सेज से जो इलेक्ट्रिसिटी बनी उसके द्वारा इलेक्ट्रोलाइसिस किया गया और hydrogen को टैंक में स्टोर कर आप डिफरेंट पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो इसका यूज़ कर फ्यूल सेल में आप इलेक्ट्रिसिटी भी बना सकते हैं, या फिर आप बसों में यूज़ कर सकते हैं एज ए फ्यूल। जैसे दिल्ली में hydrogen सीएनजी हाल में चला था। अ, फ्रांस की एक कंपनी एल्स्ट्रॉम ने एक ऐसी ट्रेन बनाई है जो अ, hydrogen से चलती है। और जब हम बात करते हैं hydrogen को as a future of the fuel, then हमें उस hydrogen के बारे में ही बात करनी होगी जो सस्टेनेबल है, जो जीरो इमिशन करता हो। तो फिर हमें देखना पड़ेगा green hydrogen की तरफ ही, जिनमें फॉसिल फ्यूल का यूज़ नहीं किया गया है। आगे की स्लाइड में हम देखेंगे comparison different types of hydrogen का। यहाँ आप क्विक रिवीजन कर सकते हैं। जैसे ये शुरू के जो तीन hydrogen हैं, इनमें किसी न किसी रूप में कोल या मीथेन का यूज़ हुआ है और कमोबेश कार्बन का रिलीज़ किया ही गया है इन्वायरमेंट में। लेकिन green hydrogen में कार्बन इमिशन जीरो है। तो यह थी video की समाप्ति। यदि आपको यह video पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे शेयर करें एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।